लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें कि मेरे तो यह समझ में नहीं आता कि आप सब लोगों को जब यह पता है कि मिस्टर रवी कपूर यहां पर नहीं है वह दस सालों में पहली बार काट वानू में अपनी बीवी के साथ गए है उनकी इकलोती बेटी जिसका आज जनम दिन है वह अपने स्कूल के ट्रिप के साथ हुए है यह सब जानते हुए आप सब लोगों ने आज मीटिंग क्यों रखी इसलिए कि कल तक बहुत देर हो जागी मिस्टर कुमार हमारे शेयर मार्किट के बिजनिस में तो एक मिनट में लाखों करोड़ों का उतार चला हो जाता है गुद मॉनिंग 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 अलिक्स बिला फॉरण जलाया है यह बात दूसरी है कि आपकी भावी नाराज है मुझ से भी और आप लोगों से भी राइट शो भी प्रसीड मिस्ट कुमार पूरे मार्किट में अफवा फैल रही है कि मात्रे टूल्स अपना प्लांट बंद कर रही है और कंपली लिकूट क्या भाव गिरना बंद हो जाएगा या मार्किन में खबर भैलते ही कि हम अपने शैज नहीं बेच रहे हैं तो भाव बंदना शूरू हो जाएगा I mean gentleman where is the problem? Kumar yes sir आप इस समात्र को phone कीजिये और कहिए कि मैं उनसे बात करूँगा Mr. Aouja, excuse me sir, Katmanu से आपका phone आया है I'll take it there, excuse me Hello? Yes, you are coming right now? Flight is late now You are coming from Dupair's flight What are you talking about? Meeting is starting now, Board of Directors are sitting here I don't know, I will come from Dupair's flight That's not possible Anita Why? If the meeting is finished, I will come from Dupair's flight which is not possible I will come from Indian Airlines flight I will come from Dupair Is that past me, no? Hi पर लुएक। तेंक्यू। थैंक्यू। थैंक्यू। आनीता अनीता तोल है उप्टु के बढते के लिए आनीता अनीता कि नीटा बेटी इतने उदास के बैटी हो आज खेलोगी नहीं क्या देखिए नो टीचर आज मेरा जनंदिन है और मेरे पापा मम्मी ने मुझसे प्रॉमिस किया था कि वो मेरे जनंदिन पर मुझसे मिलने आएंगे कि अबीदिक नहीं है कोई बात नहीं आजएगे तुमारे पापा का फोन आए जल्दी आओ पापा का फोन है आई स्वीडार हुए आप मेरे आपसे बोलूगी नहीं को आपने मुझसे वादा किया था कि आप मेरे जनंदिन पर आएंगे आए आगे आऊ यहां काटमंडू से अब बहुत जल्द कई आराह जरो एला तुम्हा ने लेक बहुत अच्छी डाल करी रहे है यह हूद अच्छी लेक तुम से नहीं ची नहीं तो ममी नहीं पहुंची ? नहीं पपा अच्छा काम करो, ममी आ जाया को उनसे कहना कि पापा को फोन आय था और उनसे वही रुखने को कहना मैं वही पहुच रहा हूँ जैसलाइक सुबरमेन डेडी जैसलाइक सुबरमेन जुम विटे, हाँ पापा विष्यू वेरी वेरी हैपी पॉर्टे थैंक्यू पापा अच्छा तुम्हें आता हूँ बाइ बाइ अनिता, मीटिंग जल्दी खतम हो गई इसलिए दोपेर की ही फ्लाइट पगड़कर चला आया तुम्हें सप्राइस देने लेकिन तुम्हारा कहीं पता ही नहीं है शायद तुम गीतू को जनम दिन विष्क करने अकेली ही पोख्रा चले गई हो यही सोचकर मैं भी वहीं आ रहा हूँ और अगर तुम यहीं काटमंडू में हो पोख्रा नहीं गई अब तक तो मेरा यहीं इंतजार करना क्यों यहीं यह लो तुम्हारी को लिए थैंक यू पापा ममी नहीं आई ममी अभी तक नहीं नहीं लगता है तुरहारी ममी मुझसे नराज है तरह असल में दिल्ली गया हुआ था और आने में तरह लेट हो गया पापा आपामेशा लेट हुजाते अरे बाबा इस बार मैं लेट नहीं हुआ तुम्हारी ममी लेट हुई है अभी तक नहीं आई वह असल में वह मुझसे बहुत पहले निकली है गाड़ी लेके उससे तो यहां बहुत पहले आना चाहिए था मुझे लगता है वो तुम्हारे लिए बड़्डे प्रेजन लेने गई यहां पापा मुझे प्रेजन नहीं चाहिए आप जाए और ममी को ले आए अच्छा भावा जैसे तुम्हारों को एक काम करो तुम अपनी गुड़िया के साथ खेलो केल खता मुझे बले हम पोने ले आएंगे गिम्यकेस कर दोख... प्रोप्रोटनाग कर दोरद एारा बाल-भाल-गा इस दिसे खिए्टनाग क्या का जिस जिसे खिरे का इनकी में एका जिसे खिए्टनाग। खोज में किसकी भटकी ये प्यासी जवानी नजरों में उल जहन चहरे के क्यों है परिशानी खोज में किसकी भटकी ये प्यासी जवानी नजरों में उल जहन चहरे के क्यों है परिशानी बाला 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 खोज किसी ना किसी की है यहां सब को बिछर सनम से मिलन जाने कब हो खोज किसी ना किसी की है यहां सब को बिछर सनम से मिलन जाने कब हो यहां रहां धुंडे यह निगाए किसको बोलो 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 ना झाल झाल खोजी है जिसकी मैं उससे मिला दू प्यासी प्यासी दिल की प्यास पुछा दू प्यास पुछा दू तो क्या दोगे मुझे को बाल बाला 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 recreate कौन है आप कहां से आये हैं नाम क्या है किससे मिलना है क्यों मिलना है यह क्यों आये है काम क्या है किसलीया है इन सब सवालों के जवाब में कोई भी एक सवाल चुन लीजिये जो आपके केस के मतालिक हो और शुरू हो जाईये यहाँ ड्यूटी पिको है जो … लो करो बात ये आपने तो पहला ही सवाल मेरे केस के मतालिक कर दिया कि मैं हुना ड्यूटीपर कासरे दाबे tragen किया यह काम है उनुचे र है चाह Firebase टीब हो यहां किया क्ली करत कर दिकार मेटानी है कि मैं पीड़ी अनिटाय यहां पर्सन चूटी माला इस ein देशाल काम के मेरी बीवी भागी नहीं है लेकिन अभी तो आपने कहा कि आपकी भाग गई आपकी बीवी लाप पता है यहाँ को कैसे पता चला इसनलेके इंस्पेक्टर बलबीर अंदर नहीं है और मैं तो कहूंगा आप उनसे मिलिये भी मत क्योंकि वो आपकी बीवी को जरूर ढूंड निकालेंगे और फिर आपको बच्ताना पड़ेगा इंस्पेक्टर बलबीर कहा है देखिए मैं आपसे उम्र में बढ़ा हूँ फूंके नहीं आप मेरे तज्जूर बेसे फाइदा उठाए इंस्पेक्टर बलबीर कहा है ठीक है मत मानिये मुझे क्या वो मेरे भाई के धाबे पर है तुम्हारे भाई के धाबे पर हाँ हाँ वो भी दाटाबा मेरा चुड़वा भाई मेरी तरह धार मेरी तरह चेहरा मेरी तरह आख करन्ए मेरी तरह मुझत मुझत मूच अलग है और क्या है कि मैं कुछ रहा पड़ा लेकाओ ना इसलिए करस्टेबल बन गया और वो बेचारा ढाबे यह जौशा प्रम गClुड़ः का यह जॉब मैं का भाईया आप एकाम कीजिए आप सीरे मेंवे जले जाएए और आप किसी से भी पूछ लीजिए अरे टूरिस हो या लोकल किसी से भी पूछ लीजिए के बॉबी का धाबा का आए वो आपको फोरन बता देगा के बॉबी का चला किया सुनिये पानी डल दे जी आप उस हवल्दार से मलकर आ रहा है तुम तो बिलकुल फिकर दी कोई लोड नहीं है कोई डबल रोलना चकर नहीं है वो मेरा तुडवा प्रा है मैं बाबी ते वो डबी समझे फरक्सिव निक्का सा है वो पलीस टेशन में बूमली सनाओकर है और असी सड्डी गुलाबों देना करां मेरा मतलब है सड्डी इकलौती पत्नी गुलाबों ओदा मैं सर्ताज इस्टा बेदा शहंचाए बेताज कहिए क्या हुक्म है मेरे हुजूर इन बाद मुझे उस वाले ने कहा था कि इंस्पेक्टर बलवीर यहीं मिलेंगे कॉंटाबी अरे वो तो बड़ा लॉला है बाशाओ एत्थ है तुझे खाना मिलेगा पीना मिलेगा मुर्गा मिलेगा बटन मिलेगा सरसोदा साग मिलेगा मकेजी रोटी मिलेगी तुसी आडर को करो यार अनीदा तुने मुझे छुआ इसमझे मैं आपको गलती से अपनी बीवी समझ बेठा मैं निग्ना अगमिल्ग कर दीजिए मैं मुझे अपनी बीवी समझ बेठा था यहां मेरी पास समझिए के कि अधर जाए तो उससे प्रेक्के से लगाते है बाश्याव की कर रहो यार हो सकता है उससे सजमुश की गलती होगा अब मैं भी सजमुश की गलती करूंगा काना तुम इंस्पेक्टर बल्बीर पुलिस वाले हो इसलिए आमिरों की चम्तागिरी करने चले आए मगर तुम उसे बचा नहीं सकते हैं कानून को अपने हाथ में मतलो पुलिस आफिसर पर हाथ उठाकर तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो इसी गलतियां तो मैं रोज करता हूं आफिस देख मिनट अधरा कोट पकड़ना तो तुम ऐसी गलतियां रोज करते हो हैं लेकिन आज के बाद नहीं करोगी आज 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 हॉ को यार का याग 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 मिरा कोट करता हूँ कि अरे गुलाबो एक लास थंडा पानी देना इंस्पेक्टर बल्भी आजी मैं रवी कपूर और मैं वो हुजिस का टावा बन चुका है मगबरा किस बेदर्दी से उजाडा है मेरा चमन अब मैं कहां पेचूंगा दाल सब्सक्राइब नुक्सान के लिए और जी साहिवान मैं कपूर साहब दाताय दिल से शुक्रियादा करता हूँ अच्छा जाट जी बाव आज इंस्पेक्टर साथ मैं पुली स्टेशन के था और वहां आपको डबी शिंग मिले होंगे खाना खाते हुए आपको किसे मालों मेरी बीवी लापता हो गई है मैं उसकी कंप्लेंट करने आया हूँ देखिए आप बहुत टेंशन में है खारा खार लीजे पेट भरा हो तो टेंशन कम हो जाता है ए गुलाबो लस्टी बिलाना आप मीठी लेंगे खारी आप अचीव आदमी है अभी कुछ दिर पहले आप एक ड्राइवर को कानून सिखा रहे थे जब कि मैं रिपोर्ट दिखा मिर्ची उसको धूने की कुछी कमने चीए मगरा आप आपको तो क्या दुनिया जाया भड़ में खाने की फिगर बड़ी आपको तैमिदाल रिपोर्ट यू तो हायर अथोर्टीज ओ हो मिर्ची याद तुम्हारी जब जब आए बीते दिनों की याद दिलाए याद तुम्हारी जब जब आए बीते दिनों की याद दिलाए लाख बुलाना चाहू तुझे को दिल दिवाना भूल न पाए तुम्हारी जब जब आए बीते दिनों की याद दिलाए कि याद दिलाए तुम्हारी जब दिलाए तुम्हारी जब आए दिलाए तुम्हारी जब आए तुम्हारी जब आए तेरी तलाश में दर दर भटके गली गली आवाज लगाई कहां कहां न ढूंढा तुझे को सूरत तेरी नजर न आई सूरत तेरी नजर न आई आवाजें दे क्यों दिल उसको वक्द कभी जो लोट न पाए लाख भुलाना चाहूं तुझे को दिल दिवाना भूल न पाए पाए लोगाई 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 ये अन्होनी क्यों हो जाए जागी किस्मत क्यों सो जाए सब खुछ मिलकर एक पल में क्यों एक पल में सब कुछ खो जाए ऐक पल में सब कुछ खो जाए आसु पीकर कब तक कोई प्यासे दिल की प्यास भुझाए लाख बुलाना चाहू तुझ को दिल की बाना भूलन पाए याद कुमारी जब जब आए बीते दिनों की याद दिलाए बीते दिनों की याद दिलाए मिस्टर कबूर पीते दिनों की याद का सहारा तो तब लिया जाता है जब सिर्फ यादें ही रह गए ठीका जब और कहीं से कोई सहारा ना मिले तो यादो कहीं सहारा लेना पड़ता है लगता है आपको बहुत प्यार है अपनी बीगी से चीहां आपको कोई इतराज नहीं मुझे क्या इतराज हो सकता है लेकिन आपको क्या लगता है वो कहा गई होंगे यहीं तो जानेकल में आपके पास आहता है इंस्पेक्टर साथ लेकर मैं आपको तो वह लसी ऑर साआग से फुर्सद नहीं जी है हाँ लसी और साथ वाँ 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 चखा नहीं आपने आखिर गलती की लेकिन उस वक्त मैंने आपकी बात पर गौर इसलिए नहीं किया कि मुझे लगा आप दोनों का जगडा हुआ होगा वो कहीं नाराज होके चली गई होंगी शाम तक लोट आएंगी फैर नाम क्या उनका अनिता मैसिस अनिता कपूर कपूर और उनका हुलिया गोरा रंग केहरे भरे बाल आखें इस्पिटर साब आप मैंसा घर चलिए मैं आपको उनकी तश्वीर दिखा यह दो बहुत अच्छा होगा पर वो गई कैसे हमारी गाड़ी गायव है तो मेरा ख्याल है वो गाड़ी म नंबर है BAC 2670 यहां की लोकल गाड़ी है 2670 कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप फुजूर में परेशान हो रहे हो और वो अपने मैके चली गई हो नहीं इंस्पेक्टर साब पर क्यों नहीं है अनिता के माबाब इस दुनिया में नहीं है जब आफरिका से हिंदुस्तान आ रह थे तो उनका एक राश हो गया से आपकी शादी को कितने साल हुए दस साल और इन दस सालों में आप दोनों मिया बीवी के बीच कभी कोई तनाओ कोई अन्बन नहीं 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 और इन आपका उनको मनाना उनका वापस आजाना ऐसे कुछ होगा नहीं इंस्पेक्टर साब अनिता मेरे बीच में कोई लड़ाए कोई जगडा कभी नहीं हुआ और हम लोग इस तरह से जोदा भी कभी नहीं हुए मिया बीवी में तो हर दस मिनट बाद जगडा होना चाहिए आप कहने कि दस साल में भी जगडा नहीं हुआ पर इसमें हरानों कि क्या बात है लगता आप हर आदमी को अपने हवल्दार डॉबी सिंग लेवल से देखते हैं हवल्दार डॉबी सिंग उसके घर में तो जगड तक बस शाम होते ही आता हूं शाम टोंट वरी सब ठीक हो जाएगा थांक यू इंस्पेक्टर करें अधू एलो अधियर प्राम देली शाहत प्लीज़ पुटः तरू अलो हलो कमार के अधिन से अचल में साब आई हैं नहीं तो साइट अचल वाजाय तुमुझे जरूर कारो यहां क्यों कोई कास मात है सर मैं कोई खास बात नहीं है Good night, sir. Good night. खास बात कैसे नहीं है, Kapoor साफ, आपकी बीवी यहीं है, काटमांडू में. काट काट है? यह तो अभी नहीं मालूम, लेकिन वो काटमांडू छोड़कर नहीं गई है, यह बात पक्की है. ठीजिए. देखिए, काटमांडू से बाहर जाने की सिर्फ तीन सडके हैं, और तीनों पर चेक पोस्ट हैं, तीनों चेक पोस्ट से रिपोर्ट आई है, कि बीए सी टू सिक्स सेवन जीरो नंबर की कोई सफैद गाड़ी वहां से बाहर नहीं गई है, इसका मतलब यह हुआ कि वो अभी क मांडू में ही, तो फिर वह कहां गई होगी इप जैमिट, कहां होगी यह लिटावगा नाइस प्लेस, थेक यू, अंदर कोई है क्या? कोई कोई मैं तो, कोई कोई नाइस, आलो बड़ी हुआ आपसे मिलके, हारे पुलिस वाले कुते होकर पुलिस वाले परीब होगते हो, हारे क्या नाम है इसका? कोको कोको दरसल अन्जीता ने पाला इसे बहुत प्यार करती इसे आप डिक लेके? नहीं नहीं मैं तो जूटी पर हूँ कोको इंसाइट इन लफली टॉक वैसे एक बात कभी समझे नहीं आई क्या आजमी हैं स्पेटी साब हर बात में कोई न कोई हसी शामिल कर लेते हैं परे कपूर साब अगर पुलिस अपने काम की संजीदगी से ही लिप्टी रहे तो हमारा काम तो सिर्फ एक पेशा हो जाएगा बॉरिंग ब्लाड़ी नौकरी मैं चाहता हूं मैं अपने काम को एंजॉय करूं मजा लूं उसका गड़ गड़ मैं चलता हूं मेरे राउंड का ताइम होगा अले ने ने आप तक निपर कोई बात है क्या नाम बताया आपने कुट्टे का कोको कोको डोबमन सुनाएं बड़े वफादार कुट्टे होते हैं जी अजा में जलता हूं मिस्वटे साथ आप परिशान मत हो यह जो भी मुझसे हो सकेगा ना करूंगा बाई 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 हलो मिस्टर अभी कुपूर मैं फादर अंतली बोल रहू अगर आप अपने बीवी की बारे में जाना चाहते हैं तो वक्त पूर्चेज में आ जाएं अगर आपको आओ अग्ता का एप अगर आप फादर अंथनी यह यह मुझस न अभर मैं रवскपूर आपने पी फोन किया ता मेरे भीवी के बारे में वो मिस्टर रवी कपूर मुझे प्रेयर में टाइम लग गया आपको इंतिसार तो नहीं करना है कहा है वो ना जाने तुम दोनों में क्या बात हुई पहले बहुत नारास्ती तुमसे आखिर तुम्हारी वीवी है ना बाद में बहुत रो रही थी तुम्हारे लिए माई सन करो कि तुम उसे माफ कर दोगे और अपने साथ घर ले जाओगे हाँ हाँ फादल मैं वादा करता हूं लेकिन ये तो बता ही वो अनिता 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 मिस्स कपूर मिस्स कपूर अनिता मुझे माफ कर दो रवी मुझे माफ कर दो मैंने तुभी बहुत परिशान किया ना इस तरह घर छोग के फादर ये मेरी बीवी नहीं है आई बग यू पार्डन रवी हाँ ये मेरी बीवी नहीं है देखो माफ संद अब गुसा थूख दो मिया बीवी में जगड़े तो होते रहते हैं और फिर अभी अभी तुमने उसे वादा किया था कि तुम इसे अपने घर ले जाओगे है ना अग्रीड वादा किया था अपनी एसली बीवी लेगे जाने के लिए लेकिन ये तो मैं तो उसे पहली बार देख रहा हूँ रवी ये क्या हो गया है तुम्हें चलो रवी चलो घर चलो अगर तुम्हे गार मेरे साथ चलने का इतना ही शौख है तो मेरे घर नहीं पुलीडू ब्लेस्यों बथ हाँ तो मिस्स अडीटा कपूर अग्सक्जमी ये मिस्सज अनीता कपूर नहीं है हाँ तो Miss Anita Anita मेरी बीवी का नाम है and she is not my wife देखिए दुन्या भर में Anita नाम सिर्फ आपकी बीवी का तो नहीं है किसी का कमी नाम हो सकता है और मुझे अपनी कारेवाई करने के लिए इने किसी नाम से तो बलाना पड़ेगा आप जिस नाम से चाहें से पुकार सकते हैं लेकिन मेरी बीरी के नाम से नहीं देखिए जो आप कह रहे हैं कि ये आपकी बीवी नहीं है ये अभी थावित नहीं हुआ है और ये भी थावित नहीं हुआ है कि ये आपकी बीवी हैं जो ये कह रही है लेकिन जब फादर एंथनी कह रहे हैं कि यह आपकी बीवी हैं तो कोई तो वजा होगी हाँ इंस्पेक्टर मैं जानता हूं कि यह सच कह रही है क्योंकि रात भर मैंने इनको अपने पती के लिए रूती हुए देखा अच्छा आपको याद है कि आपकी शादी कब हुई थी और आपको जी मुझे अपनी शादी की तारीक याद है लेकिन इसकी शादी कब हुई थी सारी रवी प्लीज ऐसा मत कहो इंस्पेक्टर साब हमारी शादी 26 डिसमबर कहुई थी इस दाट राइट मैं सब्सक्टर अच्छा आप मुझे यह बताईए कि आप हिल्यू क्यों गई थी कब गई थी और कहां गई थी इंस्पेक्टर साब मैं नहीं जानती थी कि मेरे एक छोटी सी भूल मेरे ली इतनी बड़ी मुसिबत बंजाएगी शादी के दस सालों में मैं पहली बार इनके साथ यहां चुट्टिया मनाने आये थी लेकिन हम यहां पहुंचे कि कहां भी कि जल्दी वापस आ जाये लेकिन ही नहीं आये और तब तब मैं गुस्से में आके गाड़ी लेकी निकल पड़ी फिर उसके बाद ये चर्श के बाहर गाड़ी में बैठकर रो रही थी मैंने इन्हें समझाया कि एक शादी शुदा उरत को ऐसा नहीं करना चाहिए बल्कि अपने हस्बन का प्रावलम समझ कर उसका साथ देना चाहिए बात इनकी समझ में आ गई हम लोग चर्श के अंदर और मैंने इन्हें फोन किया कहानी अची है लेकिन इंस्पेकर बल्बीर मेरे पास एक ऐसा सबूत है जिसे देखते ही साबित हो जागा कि ये कहानी छूटी है कौन सा सबूत तस्वीरे मेरी असली वाइफ अनीत और मेरी तस्वीरे है तब तो ये मसला हाल हो ही जाएगा हाँ तो मिस्स कपूर मिस अनीता आप गाड़ी चलाती है तो आपके पास ड्राइविं लाइसंस तो हो गई जी हाँ है कहा वो वो तो गाड़ी में होगा मैंने गलाफ कंपार्टमें में ही रखा था और गाड़ी कहा है वो तो चोरी हो गए थी चोर्च की बाहर से अलो चोर जी ओ कम कम मिस अनीता गाड़ी कोई खिलाना तो नहीं है अगर आपकी गाड़ी चोरी हो गई थी तो आपने रपोर्ट क्यों नहीं दरच रहा है जी वो तो आज सुबही लिखवाई थी अच्छा जी डवी सेंग ये सर क्या इन्होंने कोई रपोर्ट दरच कराई थी अप ये ये रही ये रही सफेद रंग की टोयटा बीए सी टू सिक सेवन जीरो है ये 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 कम्प्लेंट बिल्कु बखवास है सर आप अपना वक में बरवाद कीजिए आप मैंसा चलिए मैं आपको तस्वीरे दिखा देता हूँ ये मेरी बीवी नहीं है चलिए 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 कैसा हुआ कि रोभी लभी कि में रुभी हो राई घा इलती सिफेट पार्ट चुरी और ये घाड़ी टेरे बाप का का घॉरी तो मेरे बाप की नहीं है लेकिन मैं तुहारा बाश्याम हुख्य हुख्य हुख'S एप हुआ हुख कि ऐसे कि घउने अज़गे पूले वे जब डाइज ज़ पाइजिक यूला वे इसलिक बाइजस पाइज से अजं़ बीज़ पीज़गे जब यूडले बीज़ इसलिज डाई जब खुड़गे अज़ है हाँ थैं अब है अब इप इन ओड है हुआ हाँ आप आप झ्युणिडर से कंगया जया तौिख बस्ते ह촉े लखाब युटर इसलिट को कि प्लड out थह पूह टहिए la कर 이게 जुद ऑश्जिए ॹ्जः है टी दुटर है आदस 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 तेखले इंस्विक्टर साब क्या इनके कहने के मुताबिक इनका लाइसन्स इस गाडी में है हाँ देख लिए तेखा का है वो लाइसन्स जब यह और मेरी बीवी है नहीं तो इसका लाइसन्स यहां कैसे मिलेगा लेकिन आपकी बीवी का लाइसन्स तो होना चाहिए हो सकता है उन बदमाशों ने चुरा लिया हो हो तो सकता है लेकिन किसका लाइस मेरी बीवी का याने इनका मैं आपसे कैचक है मेरी डीवी नहीं है यहाँ लेकिन इनका लाईसन्स भी तो चोड़ी हो सकता था रोभी सेग अजी समझ गया अब यह जाकर उन छोरों को पकड़ता हूँ और इनकी डीवी डीवी का लाईसेंस समझें आजी एक ही बात है हाथ घुमा के नाग पकड़ो या सीधे पकड़ो आया जाता हूँ मिस्टर कपूर चलें कहा हो आपकी शादी की फोटोग्राप्स देखने हैं हाँ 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 आई आई इंस्पेक्टर आप फादराप आप यह क्या कर रहे है आप लोगों के इंतोसार कर रहा था हम नहीं वह रही को अंधर कैसे आए आउए इस दरवाज़े से 33 नहीं दरवाज़ा दोकुला था यह कैसे हो सकता, मैंने खुद लॉक किया था दर्वाजा मैं मैं कोई सादू संथ तो हो नहीं जिसके आते ही दर्वाजा आपके आप खुल जाए नहीं अच्छे तो आप यहां क्या कर रहे हैं मैंने मतलब आप तो पुली स्टेशन से कहके गए थे क्या आप प्रेयर ले जा रहे हैं येस प्रेयर खत्म करने के बाद मेरा ध्यान बार बार आप लोगों की तरफ खेंचता चला गया मैंसान मुझे लगता है कि तुम्हें शक करने की आदत पड़ गई है और शायद तुम आपने बीवी अनीता पर विशक करते हो कि रात भर वो कहा थी मुझ पर विश्वास करो अनीता रात भर चस्में थी तुम्हारे बीवी मर्यम की तरह पाक है फादर ये मेरी बीवी नहीं है अगर मुझे शक करने की आदत है तो आप लोगों को बहुत जल्द यकीन करने की बीमारी है अच्छा अगर तुम कहती हूँ के मैं तुम्हारा पती हूँ तब तो तुम्हारा पती मैं मालूगी किस तरह खातिर करता तो इनके लिए कोई ट्रिंक्स बनाओ तुम्हें मालूम तो नहीं वह बार की चाबी कहा है अफादर आप कुछ पेंगे पाहट से स्मॉल ब्रैंडी नो थैंक्यू मैं पीता मैं अच्छा पीटे लें इंस्पेक्टर साब आप कुछ नहीं मैं भी नहीं पीता अगर यह मेरी बीवी है तो यकेंडे से मालूम अच्छे कि बार की चाबी कहा पड़ी है हम् कोको कैसे है तू कोगो कोको तू मुझसे नाराज है ठीक है अब मैं कहीं नहीं जाओँगे अच्छा कोको पर यह सुना है जानवर तो अपने माले को पहचानने में घलती करता और खास तो और कुट्टा तो कभी भी नहीं करता शीजिज आप मैं आपको तशवीर देखा तो आपई यह आप आप तश्रीविके बादर ते नियुक्त था है यह नहीं वो तश्वीर मिली नहीं कुछ साब एक मिनिट इच्पिट साब, एक मिनिट, कर्योंने चाहिए डविट, चावी का रख दिया पर आज सुबह तक सिर्फ आपकी बीवी लापता थी, अब उसकी तस्वीरें गुम हो गई है, और अब ये बैग की चावी भी देखिए, इस मास्टर की से मैं मुल्जिम की हदकड़ी उस वक्त खोलता हूँ जब ये थाबित हो जाए कि वो बेकुसूर है शायद इससे आपका बैग खुल जाए, वो तस्वीरें मिल जाएं, आपकी बात थाबित हो जाए, कोशिश कीज़े तैंकी सब्सक्राइब एकादीय क्यान्य सब्सक्राएं आधाया, इसलिए वो पुल्शेशन से निकल कर हम से पहले यहां पहुच गया वो ऐसे बेसे बाद होज़ कि इस बाद में आप आप द्ससवीर के आजगी स्वसी ने सिंञेने। वियोदेदे दीनितो यह पांणाि भीनल्श स्माइब है। सब्सक्राण सुपाड़ेजा थीजियां। सब्सक्राइजिकी कीजिए है। सुपाओ। गढ़े लगा सकते बाट। बाट। इक प्रीस्ट की तलाशी थीजिए। सीजिन फॉर। इसे की तलाशी नहीं लेगे हैं। युरूप। वह रहाए एंस्पेक्टर आप तलाशी ले लीजे विची को यत्राज नहीं लीज आपकी बाद में इंस्पेक्टर आपकी बाइबल थापको नहीं? शॉक से आपकी बाद में रहने के बाद जब अचानक रॉष्णी होती है तो आखें चुंदिया जाती है इंसान रॉष्णी से अंधेरी की तरफ भागता है मेरे ख्याल से इनके साथ भी यही हुआ है माईसान तुम जैसे लोगों के लिए हमने एक संस्था खोल रखिये जहां भूले भटके लोगों को रास्ता दिखाया जाता है भगवान के रास्ते पर चलना सिखाया जाता है मैं तो बलकि तुम दोनों के पास इसलिए आया था कि वहां के मेंबर्स बना दूँ अगर हो सके तो चर्श पे जरूर आना अब मैं चलता हूँ उन तस्वीरों को भी तो जलाना है मजाग कर रहा था कुटे मिस्टर कपूर अगर आप इजाजद दें तो मैं कुछ सवाल पूछ सकता हूँ आपकी बीवी से आपकी बीवी नहीं है लेकिन अगर आपको इतराज ना हो तो मैं इनसे कुछ बात कर सकना हूँ प्लीज मुझे क्या इतराज आज़ सकता थाक्यू चली मैं आपसे एक बहुत ही परसनल बात पूछना चाहता हूँ अगर आप इजाजद ने तो जी जरूर सुना है के पती-पत्नी साथ रहते रहते एक दूसरे को इतनी अच्छी तरह जानने लग जाते हैं के एक दूसरे के लिए आईना बन जाते हैं हाँ यह रिष्टा तो एक खुली किताब होता है इंस्पेक्टर साब जिसे पत्ती-पत्ती रोज पढ़ते हैं और इस किताब में रोज एक नया पना जुटता जाता है तो फिर इस किताब के पन्नों को जरा उल्टा कर देखिए और मुझे यह बताईए कि इससे पहले भी आपके पती ने कभी कोई ऐसी हरकत किये हैं जिसके वज़ा से आपको किसी दिमागी डॉक्टर से सलाने नहीं पड़ी हो जी बुरा मत मानिये मुझे मालूम है कि यह मामला जरा नाजूक है लेकिन मेरे लिए यह जानना बहुत जरूरी है आपका ख्याल सही है इंस्पेक्टर साब यह और चूट बोल रही है और पर आप इससे क्यों पूछ रहा है मैं आपसे कहा हूँ कि मेरी पीवी नहीं है आप मेला विश्वास कीजी इंस्पेक्टर साब मुझे कभी भी ऐसे डॉक्टर की जरूरत नहीं पड़ी प्लीज लगता है अब मुझे दिमागी डॉक्टर की जरूरत पर जाएगी आप एक कफी पिला सकते हैं प्लीज आप इससे क्यों बोल रहा है कॉफी किले मुझे मालूम है मालूम है आप मेरी बाद जरशांती से हम सारी मोटी मोटी बातों को तोहरा कर और इस बात का अंदाजा लगाने की कोशिश करते हैं के सच और जूट के इस तराजू में कौन सा पलड़ा भारी है ठीक है अब ये औरत आपका नाम अता पता आपके बारे में सब कुछ जानने के अलावा ये भी जानती है कि आपकी गाड़ी का नंबर और रंग क्या है राइट तो फिर फिर इसे ये भी पता है कि आप दोनों की शादी मतलब आपकी और आपकी पत्नी की शादी किस दिन को हुई थी और आप अपने बार की चाबी कहा चुपाकर रखते हैं इसे ये भी मालूम है इन सब बातों से क्या होता इसमेटे साथ मैं कहरो रहा है कि ये और फरेभी है और पता नहीं क्यों जबरदस्ती है मेरी बीवी की चगह लेना चाहती है एक मिनट मेरी बात भी खाना है सबसे आखरी और सबसे बड़ा सुबूत है कोको कोको आपका कुटा जो इने देखते ही खुशी के साथ इनकी तरफ दोड़ता हुआ गया अब ये सारे सुबूर तो इनकी तरफदारी कर रहे हैं लेकिन आपकी तरफदारी के लिए कहीं से कोई आवाज नहीं आई हो सकता है कि हलो, excuse me मैं मिस्स राना हूँ मुझे मिस्स क寂 ने बुलाया था के लिए चंदआ देने को ने रावा एक मिर्ट आप Charles में मैं मैं मिस्स कपूर हूँ आप मिस्स कपूर तो जै आप मिस्सपपूर सेzag मिलचुकी है है न। मेरी तरफदारी में इससे सची आवाज आपको NTV मिस्स राना आप पैचानी में कुछ गर्टी पर रही है यह जा रहा हूँ यह और भी जूट बोल रही है यह नहीं हो सकता इतने सारे लोग एक साथ मिलकर इतने सारे जूट नहीं बोल सकते तेकि मेरी एक सला है दिल्ली में आप जिस डॉक्टर के पास जाते थे और से उसी के पास जाईे गुडबाइ एक मेर इस्प्रेक्टर इसक्यूज मेरे इस्पेक्टर एक बंडे इस्प्रेक्टर साःब तश्वीर है मिल गई उर्ण यह वहीं जहां होने थी एक हाना दूसरी इंके पास्पोर्ट पर है आप क्या समझते हैं कि पुलिस वाले सब बेवकूफ होते हैं बार बार आप चिला चिला कर कह रहे हैं कि वो मिस्स कपूर नहीं है वो मिस्स कपूर नहीं है शादी के फोटोस ढूड़ने का नाटक कर रहे हैं तो क्या है ये सब ये ये कैसे हो सकता है ये सब नकली है जर नहीं ये सब नकली नहीं है ये असली है देखिए भारत सरकार की महर लगी हुए इस पर इससे बड़ा सबूत और क्या हो सकता है देखिए अगर आपका अपनी बीवी के साथ कोई जाती जगडा हुआ है तो उसे आप सुल जाएए प पाई, जड़ोड़ा भीजेगे, यस सर Thank you for the donation Mr Kapoor अरे इतनी छोटी से बात से कोई अपनी बीज से नाराज होता है बहुत अच्छी है, आपकी दर से माफी माँग रही थी, जाहिए उसे बात कीजिए Okay दले जसे हमेर कीज़ी में तुम कफी पीना तो भूली गए यह लोग मेंने दोबारा कर दखते हुआ लोना एपमेड़ तुम कौन हो तुम्हारा नाम क्या है तुम क्या चाहती हो ये तुम्हें जानता नहीं और फुष्ण जानता हूँ कि तूम बहुत चालाग उरथ हो ऐस ठाग नहों तो हस्बिन से घर की होना चाहती हो वो तो मैं हूँ ही तुम जब भी गुस्से होते हो न तो बहुत ही अच्छे लगते हो मैं नहाने जा रही हूँ साथ चलोगे अच्छा कॉफी पी लेना मेरी बाइबल यहां रह गई है आपकी बाइबल तेर इस तुम्हारे बीवी कहा है यह तो पता दें वो एक बार मुझे मिल जाए तो इस औरत की असलियत खुद बहुत सामने आ जाएगे ना जाने क्यों तुम अपने आखों पर पट्टी बांद कर उस इंसान के खोज में परिशान हो जो तुम्हारे बिल्कुल करीब है अच्छा चलता हूं मैं अफ़ादर येस फादर मुझसे मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई मैंने आप अपर शक्या आप अलजाम लगा है कि आप नहींता की तस्वीरे चुराई है आप नहीं सॉरी फादर फादर मुझसे माफ कर देजिए प्लीज माई सब गल्ती तो हर इनसान से होती है पर माफी का असले अखतार वही होता है जो गल्ती करके पच्टा है God bless you यानि कि आपने म मेरे साथ बैठ कर ये करमा गरम कॉफी नहीं पींगे मैं समझूंगा आपने मुझे माफ नहीं किया प्लीज से अगर मेरे कॉफी पेने से तुम खुश हो जाते हो तैन आ शो डफनेटले हैं प्लीज फादर हादर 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 नाइस कॉफे लुक्स लाइक हम अपने आप म क्या है तुमारी प्यवी के सचाई क्या है असल कि तुम दोनों के सचाहिए और कॉफी ठेंडी हो रही है थानक यू वो हजबन वाइफ अगर एक दुस्ये पर भर साक ए लेकं़ दूस्ये को प्यार करें में तो इश प्यार के सामने दुनिया का कुई भी छूट अब तासर उठाकर नहीं देख शूता कॉफी ठंडी हो नहीं हो आफ लफली फ्लेवा I think it's South Indian coffee very nice कॉफी के लिए शुक्रिया शुक्रिया तो उसका अदा कीजिये फादर जिसने ये कॉफी मिरले बनाई थी जहर खोलके वाट जया अब आपकी मदद से मैंने उसकी चाल उसी पे उल्टी कर दी मिरले जहर मिला था उसने कॉफी में जो अब आपकी रगों में आपकी मौत बनकर तोर रहा नहीं help me सबस्ट चरे कर उसकी पयाभ करते आपकी मौत घंस से कॉपी एका आते के आतै कॉपी lilपी में रविकपूर बोल्राँ है इंस्पेक्टर बल्बीर, मैं रविकपूर बोल रहा हूँ है अब क्या चाहिए आपको? इंस्पेक्टर बल्बीर, अनिता ने मेरे ले कॉफी बनाए थी और वो कॉफी फादर ने पी और फादर बेचारे मर गए यह? इंस्पेक्टर बल्बीर, आपको यगीन ने हो तो आपको लाकर यहाँ देख लिजए अचा ठीक है, मैं भी अम्बूलेंस लेके पॉछता हूँ अचा थीक है, मैं भी अम्बूलेंस लेके बादर बेदिंग फर यू तुम, तुमने काफी नहीं पी? नहीं, तुम कहां चली हाँ, कहां चली? नीचे, क्यों? मुझे ऐसे लगा कि आंथनी मुझे बुला रहा है अहां, फादर अंथनी से आंथनी अरे वो तो कब केच चले गए और फिर फादर अंथनी तुम्हारे सामने गए थे न कहके गए थे कि पती पत्नी को जगड़ा नहीं करना चाहिए प्यार महबबत में रहना चाहिए समझदारी से काम लेना चाहिए रवी यह तुम क्या करने हो प्यार क्यों देखो रवी जाना काच आती हो मैं तो तुम्हारा मर्द हूँ और तुम मेरी बीवी हो है ना मैं तो तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकता हूँ देखो रवी प्लीज तुम्हारे से कर सकता हूँ कर दो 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 Germans हाजी, हाजी, हाजी नजी, नजी हाँ, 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 हाँ हुआ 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 है हुआ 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 है चोड़ो चोड़ो मुझी तंग करो नाची बीवी बीवी I love my vivi my lovely vivi हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है यह साइरिन की आवाज कैसी इसका मतलब पुलिस आ रही है पुलिस मैंने फोन करके पुलिस को बुलाया यहां तुम समझ रही थी कि मैं तुम्हें सच्पूर अपनी बीवी मानकर तुम्हारे खुबसती के जाल में फस रहा हूँ नहीं में साथ मैंने तुम्हें कॉफी में जहर मिलाते हुए देख लिया था तुम्हें मुझे मारने के कोशिश की एंट वक्त में तुम्हारे फादर अन्थनी आ गए मैंने कॉफी उन्हें पे लाती this इतो Why are आजए आंथनी और यह कि अंद आए एंटनी तुम्हारा खेल खंप होगया मैंसा अब तुम यह बतांाओ कि तुम इंस्पेटर बल्बीर के साथ जीप में जाओगी या लाश के साथ एम्बूलेंस में जाओगी पुली स्टेशन सोच के रखो आई इंस्पेक्टर बुल्मीर आई ये देखिए लाश तो यहीं थी इंस्पेक्टर साब आई यहीं थी ये अरभ नहीं है जरा प्राइब आ रचितरा तलाश कर लिए लाश के लशक्र बातरूम ड़्य की लाश यहां पड़ी थी और में तो पैर इस तरफ था पैर आपसा फजर के मैं आपसे चूट बोल रहा हूं नहीं नहीं यहां लेकिन सवाल यह उठता है कि अगर फादर यहां पड़े हुए थे और आपके कहने के मुतावित मर रहे थे तो फिर वो गए कहा हूँ इसमें तो नहीं है ऐसे ही बस उठे और कपड़े जटक के चल दिया देखिए मिस्टर कपूर अभी तक तो आपने ऐसा कुछ नहीं किया है जिसकी वज़ा से मुझे कुछ एक्शन लेना पड़े लेकिन अब जो आप कह रहे हैं यह बहुत सेरियस बात है आई होप यू रेला अरे इसमेक्टर साब आप तुबारा यहां कैसे इन्हों ने अभी अभी मुझे फोन करके बताया कि आपने इनके लिए जहरीली कॉफी बनाए जो इन्होंने फादर को पिला दी जिसे फादर पीकर मर गए क्या रभी डालिंग तुबारो मत लड़की मैंने अपनी आंकों स अभी इसमें थोड़ी कॉफी बागी है अगर आपको मेरा यकीना हो तो आप इसे लिबार्टरी में चकरा लीजिए इसे लिबार्टरी से चेक करानी की कोई जरुरत नहीं मैं ही चेक कर देती हूँ अरी Excuse me मेरी बाइबल यहां कहीं रह गई Oh, there it is आप, आप जिद्धा है? तुम क्या चाहते हो कि मैं मर जाओं? No, my son, ऐसा नहीं सोचते हैं Inspector साभ Inspector साभ यह दोनों मिलकर क्या चाल चाल रहे हैं मुझे भजाने की मुझे को तो कुछ समझ नहीं आ रहा मैं मैं वाकि पागल हो जाऊंगा यहां यह राइट मिस्टर कपूर और पागलपन बहुत खतनाक बीमारी होती है जिसे हो जाए उसके लिए भी और औरों के लिए इसलिए मेरी सला है कि आप दिल्ली वापस चले जाए अपनी बीवी को चोड़कर यह आपकी बीवी है इन्हे पर खुणका इलजाम लगाते हैं सिर्फ यह थावित करने के लिए कि आपकी बीवी नहीं है हाला के इनके पासपोर्ट ट्राइविंग लाइसंस हर चीस से थावित होता है कि यही आपकी बीवी है यह मेरी बीवी नहीं है नहीं है रफी प्लीस ले मैं अलोन जाए जाए इस वक्त बहुत करने का कोई फाइदा नहीं मैंने समझा दूंगी कोको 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 मेरे यार तो तुमने मुझे पैच्छान लिया शाबाज अब दबेर कैसी है तुमारी इंजेक्शन लगवाने क्यों नहीं आये डर गई थे क्या चला कोको चला कम अ ये आपका कुता है जया है वेरी नाइस डॉग बड़े अची नसल होती है एक बार किचीत मिलने तो फिर उसे भूलते नहीं है जया है आइम डॉक्टर सक्स है ना जानवारों का डॉक्तर हूँ चला कुछी दिन पहले एक और लेकर आई थी मेरे पार मॉरत कब शायद हाँ आज संडे है ना जिया वो थर्जे को आई थी देखी सर तीन रोस पहले मेरी पत्नी यहां बिल्कुल अके ली थी मैं दिली गया हुआ था और उन्होंने जिक्री किया था कि उनका हस्बंड कहीं बाहर गये हुए है जिया सर मैं ही उनका हस्बंड मिस आल विश्यानिता कर आप आरेख को संडे सकते है लेकिन cuma समयने आई आए मुझे विवा संद और जिborn फैरी काह स्ब्रब्बी अभ्याको ऑशे ओख छुआ है और वो इंजेक्शन दे दी जिसके बारे में जिकर करें से मैं आदे गंटे में आता हूँ तरबार मार अभी हो है अरे चल मेरे साथ सवालों को जवाब आप मैं तुम्हें देता हूँ मेरे साथ रोप देखो रोज नहाया करो शरीर साफ रहने से मन भी साफ रहता है सश्टी का यही सुनहरा नियम है गोल्डन रूल ओफ नेच्चर अज़ी रहता है अज़ी मिस्टर कपूर आए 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 आप वाकई बहुत पंक्च्छल है वैसे मेरा टाइम भी हो चुका है अब आप ले जा सकते हैं कोको को मैडम दिस इस डॉक्टर शार्ट सक्षेना अरे अरे आप लोग एक दूसर को जानते नहीं है अनिता जी है इंट्रीवसर से दॉक्टर जी मैं इनकी पत्नी हूँ मिसिस रवी कपूर तो फिर वो कॉन थी वो वो कौन वही जो उस दिन कोको को लेकर आई थी और क्या रही थी कि वही मिसिस कपूर है वो मैं ही तो थी आपको याद नहीं है जी मुझे तो अच्छी तरह से याद है आपकी उमर हो चुकी है इसलिए आप शायद भूल कर रहे मुझे पहचानने में देखिये मैडम जब मैं एक जैसे जानवरों की शेकले पहचानने में भूल नहीं करता तो इंसान की शेकले पहचानने में कैसे भूल कर सकता हूं लेकिन इनका भी तो यही कहना है कि यही मिसिस रवी कपूर है अब मुझे गलत मैं समझिए जल्दी लाइए रसी रहो जब तक इंस्पेक्टर बलबीर नहीं आते है एक बात बदाई डॉक्टर साथ कुटा तो कभी अपने माले को पैचाने में दोगा निखाता तो फिर ये कोको कैसे दोगा खा गया इसे पैचाने में बहुत बड़ी सीती सी बात है कुटा हमेशा इंसान को खुजबू से पचानता है मुझे लगता यह भी वही सेंट लगाती है जो तुम्हारी भीवी लगाती है इसलिए कोको भाग के इनके पार चलागे अब इसपेक्टर बलबीर प्लीजश आप रवी कपूर बोल रहे हैं क्या मुझे इंस्पेक्टर बलबीर से बहुत चरुली प्लीज उन्हें टेलफोन देरिजिए यहाने आपको कोई तीसरी पत्नी मिल गई क्या आप बता सकते हैं कि इंस्पेक्टर बलबीर इस वक्तं कह कि प्नुटाए बुटार बुटाए लगाने। ओ, चीटी बन के चिट गई तो फिर बीचा न छोड़ेगी आज की बीवी तिल से नहीं, बस माल से रिष्टा छोड़ेगी आज की बीवी दिल से नहीं बस माल से रिष्टा जोड़ेगी माल के पीछे मरत है खागल औरत क्यों सर खोड़ेगी औरत दिल की दीवानी बस दिल से रिष्टा जोड़ेगी नूर्याला ऐसी नोरिल मिले तो हर जोड़ी सलामत रहे माल न हो बाकिठ में तो मर जाए कुवारे नाजवान दौलत मंद हो भूड़ा भी तो कर ले साउसो शादिया दीवी दाना प्यार मिले तो मामा पाल कंधाल है प्यार के दम से जोड़े जोड़ी वो जोड़ी हुश्चाल है नोरियाला ऐसी नोरी मिले तो हर जोड़ी सलामत रहे चीटी बन के चिटक गई तो फिर पीछान छड़े दी आज की बीवी तिल से नहीं बस माल से रिष्टा जोड़ेगी ओरत दिल की दीवानी बस दिल से रिष्टा जोड़ेगी ऑगाब खिर तो जोड़ेगी हुआ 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 क worth it बीवी घर में खैश करे शाध है वो चैक जिसे बीवी की כ。 जो है कुमारा महीं यहां मड दीवी को पतना करे शादी शुदा जो है वो समझे बीवी कितना पां करे अरे नौर्याला ऐसी नोरी मिले हर जोडी सलामत रहे नोर्याला ऐसी नोरी मिले तो हर जोड़ी सलामत रहे चीटी बनके चिटक गई तो फिर पीचा न छोड़ेगी आज की बीवी दिल से नहीं बस माल से रिष्टा छोड़ेगी औरत दिल की दीवानी बस दिल से रिष्टा जोड़ेगी नोर्याला ऐसी नोरी मिले तो हर जोड़ी सलामत रहे नोर्याला ऐसी नोरी मिले तो हर जोड़ी सलामत रहे फ्रीज वाटा सब्सक्राइब अपने कि अपना मज़ा रहा था तुम कहां से गपक वाले पीच में लेकिन सर मुझे सबूत मिल गया है को मेरी बीवी नहीं है अरे आप एक घिसे हुए रेकॉर्ड की तरह उसी जगा बार बार बचते रहते हैं, मैं आपको सुनते सुनते भोर हूँ लेकिन वो मेरी बीवी नहीं है, क्यों नहीं समझते हैं आप पहे देखो चिला कर कहने से जूट सच में तो नहीं बदल जाएगा इस बार मैं आपको ऐसे गावा से मिलाओंगा जो मेरी बीवी को बहुत पहले से जानता है और तो अच्छा, कौन है वो ? टॉक्टर सक्सेना टॉक्टर सक्सेना वो जानवरों वाला डशाभ अरे उस टॉक्तर सक्सेना के पास जाने से बहतर होगा आप दॉक्टर शक्षमा के पास जाईए और अपने दिमाग का इलाज कर वाईए इंस्पेक्टर मेरी बात का यकीन कर लीजिया इस बार कितनी बार यकीन करूं? कितनी बार यकीन करूं? हर बार तुम्हारी बात खलत निकलती है, मेरा टाइम फ़जूल में खराब होता है एक आखरी मौका देजिए, प्लीज, मेरी खादिर ओ, गाद, कैसे कैसे लोग पेशेखते हो, यारा यारा चलिए, तैकर साइब, आईए मैं, स्पेटर साइब, आईए अब क्या हुआ? आप आई, आप आईए चलिए यजिए यजिए क्लिनिक में हो ओरा नहीं तो होंगे प्लीज, प्लीज, यजिए नगर्टर समकाव कैसे ऊसकता मैने खुद इसने एक्टिमल बीर आप यहाँ कैचे हैं तुमारे हस्बन भी आगय तुमेल लेने के लिए अच्छे डाक्र साब तो हम चले एक मिनट एक मिनट डाक्र साब आप जानते हैं कि यह मिस्स रवी कपूर है और यह इनके हस्बंड मिस्टर रवी कपूर थोड़ी देर पहले ही आया तो यह अपनी बीवी और कुट्टे को छोड़ने के लिए अपने मिस्टर कपूर और क्या के गएते कि आदे गिंटे में लोटता हूं जूट मत पूर ठाक्र सकते ना तो वही थोड़ी देर पहले तुमने कहा था कि मेरी बीवी नहीं है और अब कितने पैसे लिये सवत्सेट, मिस्टर कपूर तुम क्यों मुछे बार बार पर पेज़त करते हो अगर तुम्हें मैं पसंद करता है और बंद कर अपना इना टक शान तो जाओ रोणी इतना गुसात मरने ठीक लेना शान प्लीज दाइट यो शाराब मिस्टर कपूर, मेरी बात सुनिये, जब से मैं आपसे मिला हूँ, सिर्फ आप एक आदमी है जो कहते जा रहे हैं कि ये आपकी बीवी नहीं है, हाला कि हर बार यही थाबित होता है कि यही आपकी बीवी है, अब अगर आपने कुछ भी भोला, मैं आपको अरेस्ट करके हवालात में बंद कर दूँगा, जहां से आपको सिर्फ पागल खाने का डॉक्टर ही छोड़ा सकता है, और वो भी ये थाबित करने के बाद के आपका दिमाग खराब हो चुका है, पिचारे पती देव जी, अब तो सारे दर्वाजे बंद हो चुकी है, अब तो मेरे साथ ही रहना होगा, बंद कमरे में, शाबाज डॉक्टर सक्सेना, बेरी गुड, अब तो ये दोनों कोलियां तुमारे चाथी में उतार दूगा, सब्सेर जबागा, इया यूज रुष, ow में एकाथी में ने की ज़तार दूत Κयाणे हो झामने के बंदाधी में गले एकाथी मेरे फियो से घ्की है, पर लग गोली से उड़ा दूगी नहीं आनिता चला अभी तो इसने दस्तखत करना है सिर्फ तुमारा एक दस्तखत और वो पचास लाख रुपए जो तुमारे बीवी के नाम उसके अंकल कर गए थे अब हमारे हो जाएंगे क्या नाम बताया था मिस्स कपूर के अंकल का अंकल सववानी एफरिका वाले हाँ एफरिका वाले ठीक आठ बजे चस्ट में चले आना वहाँ सारे कागजाद भी त्यार होंगे और साथ में हमारी ब्लेसिंग्स भी और अगर मैं नहीं आया तो तुम्हारा भी यही आश्यर होगा खांको मेरी बात का यकीन नहीं आ रहा न रहे आपकी किस-किस बात का यकीन घर हूँ कभी प्रीस्ट कॉफी पीकर मर जाता है कभी प्रीस्ट डॉक्टर का खून कर देता है माफ कीजे मुझे आपकी किसी बी बात पर यकीन नहीं रहा किसी बी बात पर नहीं आ रहा यह ऐसी वैसी बात नहीं है इंस्पेक्टर आप समझते क्यों नहीं यह उन दोनों की साज़श थी कि वो औरत मेरी बीवी बन कर आ जाए और मुझसे वो पेपर साइन कर आ है ताकि वो साधी तौलत जो मेरी बीवी के अंकल छोड़ गए है उसके नाम उनकी हो जाए यही तो साज़श है उनकी इसलिए तो शाम को उनने मुझे चर्च पे बुला है कागजात पर दस्तकत करने मेरी बात का यकीन कीजिए इस्पेक्टर साब ठीक है आखरी बार आपका यकीन करता हूँ for the last time अगर आपकी बात सही निकली तो उस प्रीस्ट के थिलाफ अक्शन लिया जायेगा और अगर आपकी बात खलत निकली तो तो जा के मालूम करो डॉक्र सक्षेना के यहां क्या हूआ येस सर थैंकिप नाटक बंद करो एंथ्टिनी मैं आ गया हूँ जब दिल में पाव का अंधेरा हो तो कोई भी पूजा कैसी भी प्राथ्ना उजाला नहीं कर सकती उजाला तो होगा ही Mr Kapoor, बहुत उजाला लेकिन हमारी जिंदगी में तुम्हारी जिंदगी में सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा लिखा हुआ है understand my son पेपर्स कहा है बहुत जल्दी है पेपर्स एंड करने की या अपने बीवी से मिलने की जल्दी है किस बात की जल्दी है यह तो बात में पता चली जाएगा ओ तो येलो पेपर और येलो पेपर इंतजार तो आप हमसे भी नहीं होता और इंतजार करने की जरूरत भी नहीं है इंस्पेक्टरबल बीर अब आपको मुझे बर्विश्वास हो जाएगा कि जो कुछ मैं कहा रहा हूँ वो सच कहा रहा हूँ इस देखिए पढ़िए ये वो ही पेपर जें जिस पर जबरदस्ती मेरा साइन लेकर ये दोनों मेरी बीवी की जाइदाथ हडपना चाते थे इस दम इंस्पेक्टरबल बी इस देखिए नहीं है देखिए नहीं देखिए ये फादर आंथनी की संस्ता के कागजात हैं बढ़िए ये ये नहीं हो सक्ता है कुछ भी पहुसक्ता है किव आप ठागल आई ये पागल के साथ किश भी हो सकता है इस्पेक्टर बभी, इस बॉक्ताथ शिक्ति साह में जानता और नहीं मानेंगे फिर biggest तूड़ इससे पूजिए डॉक्टर सक्सेना क्या हुआ तुम्हें क्या हुआ है तुम्हारा भी दिमाग खराब हो गया है इनकी तरह जो ऐसी हसरा हो अरे नहीं साहब नहीं लेकिन लगता है इनका दमाग जरू खराब हो गया है क्योंकि डॉक्टर शरत सकसे ना जो है, वो कोई मरे वरे नहीं बले चंगे है और कहीं बाहर गए हुए, किसी जानवर का इलाज करने के लिए ऐसा उनकी इकलोती और असली पचली ने कहा है लेकिन ये, कैसे में तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं जानता था, तुम इंस्पेक्टर को जरूर बलाओगे, मैंने या तुमें तुम्हें शिर्फ आजमाने के लिए बुलाए था चलाओ, काले चलो तुम मुझे, मेरे घर जहां असली कलम से असली कागजात पर तुम्हें असली दस्तकत करने होंगे, चलाओ बहुत उचलकुद कर ली, बहुत दिमाग चला लिया, अब कलम चलाओ मुझे तो पहले ही शक्त कि तुम कोई फादर नहीं हो, यहां पर दस्तकत करो यह भी ऑलूमता तुम दों एक दूसे से मिले उए हो, यहां पर दस्तकत करो हूँगा, यह में ही इन उसके अंकल ने जो 50 लाख रुपे बैंक में रखे हैं ये बड़ी आसानी से निकाल सकती है हाँ, उतनी ही आसानी से, चितनी आसानी से मैं तुम्हारी जान निकाल सकता हूं Understand my son? Yes, I understand के मेरे दस्तखत के बिना ना ही तुम लोग बैंक से रुपे निकाल सकते हो, ना ही जान ले सकते हो हाँ, परिशान ज़रू कर सकते हो मैं तुमारी परिशानी को इतना पढ़ा सकता हूं तुम तडब तडब कर मुझसे खुद भीड मागोगे, कि मेरी चान ले लो, सिर्फ दो घंटे का वक्त है तो, सोच लो कागजात पे दस्तखत आसानी से करोगे, या तडब तडब कर करोगे, उठाओ! कर दो सुनी सुनी राते हैं जलती जवानी कब से है प्यासा दिल तेरे लिए ज्यानी सुनी सुनी राते हैं जलती जवानी कब से है प्यासा दिल तेरे लिए ज्यानी देगने बाहों में ओजरा पासा और भी पासा कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है हम तो मिले दिल की अभी मुलाका आधी है चांदाधा है रादारी है बाताधी है हम तो मिले दिल की अभी मुलाका आधी है तिस दिल तो मिला और जरा आपास आप सुनी सुनी राते हैं जल्दी जवानी कब से है प्यासा दिल तेरे लिए जानी कर दोनी कर दोनी तेरा को झाते हैं अंगु अंगु में आगसी लगे जान जल उठे आहे भरके मर मर के राग ये ढले अंग अंग में आगसी लगे जान जल उठे आहे भरके मर मर के राग ये ढले मुझे ना जला और जरहां पासा और भी पासा सुनी सुनी राते है जल्दी जावानी कब से है प्यासा दिल तेरे लिए जानी मुझे जले वह में हजरा पासा और भी पासा अब तुम जिदर भी देखोगे मौत नजर आएगी हराम सादे बहुत समय हो चुका है मैंने दो घंटे की महलत भी दी थी तुझे यह महलत तुमने दी थी मैंने नहीं मांगी थी और दो घंटे क्या पचास लाग रोबेक ले तुम मुझे दो साल भी दे सकते हो अगर मैं यह कह दूं कि उसके बाद ही मैं इन कागजात पर दस्तकत करने को तयार हूँ मुझे तुमने तुम में गोली मारने की ताकत होती तो पहले ही मुलाकात में तुम अपनी असलियत पर उतराते तुम में वह ताकत नहीं है इसलिए रिवॉल्वर चलाने की जगा तुम चर्च में मुंबत्यां जलाते रहे और एक याश नाशने वाली और का सहरा लिया और यह नर्टक किया कि दस्तकत करते हो या नहीं मुझे वह पैसा चाहिए अरे पचास लाग क्या मैं तुझे अपनी सारी दौलत दे दूं लेकिन यह तो बताव मेरी बीवी का है भाड़ में जाये तुम्हाने वीवी और एक बात ध्यान से सुनो मैं चर्च में सिर्फ मुंबत्य जलाता ही नहीं बल्कि बुझाता भी हूँ नहीं आंदरी उसमे आओ इसलिए अभी तक दस्तकत नहीं की हुँ आज हुँ हुँ आजिए पुदट प्रप्र पाइ Volt प्रव़ प्रव़ हु़ अच्छा आप देखिए इंस्पेक्टर बलबीर यहां होते है तो आपकी हलो सुनते ही फोन पटक देते देखिए सहाब ने ओडर दिया है कि आपकी कोई बास सुनी ना जाए और अगर आप यहां आएगे तो आपको लगब में बन कर दिया जाएगा मेरी बास तो दो हलो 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 बेजान तार पर लटका हुआ टेलीफोन चाहे जितना भी छूले वक्त आने पर रुकना ही पड़ता है उसे तुम भी रुक जाओ मिस्टर कपूर वरना चाहे इंसान की गर्दन हो या टेलीफोन का तार कटने में ज्यादा वक्त नहीं लगता ला वो कागजात हो मुझे मैं तासिकत करने को तया हूं लेकिन ये तु बता तुम भी बीवी का है वाँ एक पागल समझदारी का सौधा कर रहा है तुमारी बीवी का ला-पता होना हमारे काम्याबी का पहला कदम दा अब अगर तुमने यहा से भागने के लिए एक प्यक कदम उठाया तो वो तुमारी जिंदगी का आखरी कदम होगा काग्जात लाओ काग्जात ? वह काग्जात तो तुम हरे पास है जर्मती नहीं वो कितने जर्मती थे वो कागजा तो शाहद घर फ़री रहे गए इधर आओ पिस्टॉल पकड़ाओ इसके सीने को निशाना बनाकर पिस्टॉल ताने रखना जरा से धरकन भी बदली तो गोली चलाते ना जब तक हम कागजात लेकर आते अगर तुमने को यसे वैसे हरकत की ता अपकी बार तुमारे खुन से दथाकत करवाओंगा चलाओ सदिक आपॉड को सदिक आपॉड। भी है मैं हुआ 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 हुआ! कर दो दो हुआ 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 अहो, हरकाल तेरी गुत ती फरहन दे कोई है? ओ मिसिस कभूर कोई है? कभूर साव कार ने कोई नी? कोई है? कोई है? अलो! कोई कोई है, कोई है कोई कर दो तो तो पॉलोल की कर्दा दर्शिया एंदू जव किस ने किया तो बोलो मुशे के मुऊ बन दे है एक मिनिट एक मिनिट अराम नाड अराम नाड अब तो सुझी की हो या किस ते किया वह सब मैं बात बताऊंगों तुम तुम यहां क्या कर रहा हूँ पजी मैं तो खाना लेकर आया हूँ खाना बनाना और सप्लाई करना तो मेरा काम है मुने ओर्डर मिला तो मैं खाना लेकर किसने अड़ दिया मिस्स जनीता कपूर ने कब बंगल बद्ध ती रोस पहले ती रोस पहले यानि फिर उस वक्त वो मेरी बीरी थी आप मिस्टर रभी कपूर है वो मिस्स रभी कपूर है तो आपकी पतनी हुई ना वह यार उन्होंने तो मुझे इस बंगले का एड्रस दिय उन्होंने का ता आज आपकी स्याथी की शालगीरा है पौब बनाई हो जी और आपको यह सब कैसे पता हुँग हम वोग्यां उन्होंने बता है इसली यह में बता चला इसका मतलब कि तुम मेरी असली बीवी को जानते हो, मिल चुके हो असली क्योदे बारे में तु सुनाता है, ये असली पद्वीदा की मामला है, कमाली का लएजी पॉबी सिंग जी आप इंस्पेक्टर बलवीर के अच्छे दोस्ते ना आओ मेरा काम कर दो, देखो तुम इंस्पेक्टर बलवी को फोन करके कहो, कि तुम मेरी बीवी को जानते हो और तीन रोस पहले तुम उन से मिल चुके हो, बड़ी महरवानी होगी हाँ क्या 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 आप की गल करते में पल्ले नहीं पड़ रहा हूं है तो बिलकुल वह मिक्स वेजुटेबल ना मामला हो रहा हूं आपको सब कुछ समझा दूब यह भार बात कर लिजे इंस्पेक्टबल ऐसे वह आलू क्या हुआ आपको कहसे बिदा जला मैं बोल रहा हूं पुर्स आपको फिर से पागलपन का दौरा पढ़ा गया इसलिए आपने मेरी बात नहीं किया आपने फोनीचे रख गया पुजी आप नहीं समझेंगे पुलीस वाले आफ्टर आप पब्लिक सर्वेंट इनको जाना मूह नहीं लगाना चाहिए सिर्फ हुकम चलाते रहो आप फिकर मत करिये जी वह भागा भागा चलाएगा आप तो यह दस हो कि आपकी प्रॉब्लम क्या है दरसल मेरी बीवी ला पता है बॉबी सिंग और एक और जबरदस्ती यह मनवाने पर तुली हुई है कि वो मेरी बीवी है उसका साथ एक खतरनाक आजमी ने दिया है दरसल वो दोनों ही बहुत खतरनाक है यार फिर से मिक्स वेजटेबल हो रही है यह तो तुम? तुम कौन हो? मैं हुझी बॉबी सिंग टाबे वाला खाना लेकर आया हूँ पर आप कौन है? मैं मिसिस रभी कपूर हूँ इनकी पत्नी यह कैसे हो सकता है? अरे जो मुझे ओडर देना आय थी वो तो कोई तो इसका मतलब है कि तुम इसकी असली पत्नी को पहचानते हो जी लो जी आ गया सदा प्रा बल्ली आ गया खूडे पता चल जाओगा चारच का चारच ओ लसी का लसी कियो जी ओ यार बल्ली किनल ओ वक कैसे लिता इसकर aisाप इनसे गलते होगी कुसीमें के हाथ उसे हो जब उसने भी इसी बात की गवाही दे कि मैं इनकी पत्नी हूँ तब इनोने चाकُ बढ़ गःसे! नयasant, ए मे चुलब आखे तो, ए चुछब आखे तुने डिट वाइ दो अरा, जो निम बनाजा, तो n生त बत ईग्यों की चुछना सेवता है जो आखे तो, जो आखे!!! जो आखे, जो डियोके!! कई भब दो क्या करने फिर तुम अवोल दो के अवाँ ओपी सेंग हुष मैँ हो अवाँ, फो दो पन्गरीट गाँ किसा अभी कर से दिले चेल tension मिस्टर के वस्तолी करें मिस्टर क्पूर already मुझे आपको गिरिफ्तार करना ही हो गा इस्पेटर सम् में ऑने खून ही और ये जान घून अब जाह्त अपने मेरी दोस्त का खून किया है इस्थ पैर लिदल य्द्य व्य मेडिव करनेर क्या? इस्पति साब मेरी बात बालीचे, इसने खूर किया है इस्पति साब मेरे पती को छोड़ दीचे, इनका कोई दोश नहीं है क्योब इने पालतर परका दोरा पड़ जाता, इने किसी चीज का ओश नहीं रहता पाल से फून था? बॉबीसिंग अभी जिंदा है, वह बहो शाई है मैं इस्पताल हो के आगा हूं, उमीद है आप यहीं मिलेगे बॉबी से ज़िए आगया यकीर वारी, इसपति निर्दोश है मूआ इस्पति मुर्दोश है मुर्दे निर्दोश है मूआ अब तुम्हारे हाथ कभी नहीं खुल पाएंगे मिस्टर अभी कपूर, तुम या तो फासी पर चड़ा दिया जाओगे, या पागल खाना पेश दिया जाओगे, कागस में दस्तकत कर दो, फिर मैं खुद तुम्हें आज़ाद कर दूंगी, तब तुम कहीं भी भाग सकते हो अगर बॉबी सिंग मर गया होता, तो शायद मैं तुम्हारी बात पर यकीन भी कर लेता, मगर बॉबी सिंग मारा नहीं है, और वो इंस्पेक्टर से हकीकत की बात क्या देगा, हाँ अरे जाबे, इंस्पेक्टर बलबीर के एस्पताल पहुंचने से पहले ही, मेरा दोस्ट आंथनी वहाँ पहुंच जाएगा, फादर आंथनी, अंडिस्टैंड, और बबी सिंग के होश में आने से पहले ही, उसे हमेशा के लिए बेहुश कर देगा, करेक्ट, हमारा काटा दूर हो चुका है, अब तुम्हारे लिए समझो कि फांसी का फंदा तयार हो चुका है, अब दस्तखत करोगे हैं नहीं ठीक, एलाओ कागजाद, इस बेटे बलबी के आने से पहले मैं पहते स्तखत करता हूँ शाबाश, पहली बार तुमने एक अच्छे बच्चे की तरह बात की है, अनीता, तुम इसे खोल दो, मैं कागजाद लिख रहता हूँ यह क्या कर रहे हैं आप, इंस्पेक्टर साब, यह बेख़ूर है, इसमेक्टर साब, अगर किसी का दिमाग खराब हो, तो फिर इसमें उसका क्या खुसूर है, और आप तो खुछ जानते हैं, यह मुझे अपनी बीवी माने से इंकाजाद, इसके आसूबे मत जाई हैं इसक मेरे चुप हो जाने से असलियत नहीं बदलेगी इंस्पेक्टर, जब आपको पता चलेगा कि जो कुछ मैं कहरा हूँ, वो सच है, तब आप अच्ताएंगे, लेकिन दब आपके दोस्के कातिल बहुत दूर निकल चुके होंगे, और तब आपकी सबसे बड़ी हार होगी, इंस्पेक्टर साब, आप मेरी बात क्यों नहीं मानते हैं, यह औरत, यह औरत शैतान की बेटी है, बेटी, मेरी बेटी इंस्पेक्टर साब, मेरे सबसे बड़ा सभू तो मेरी बेटी है, इंस्पेक्टर साब मेरी बात का यकिन कीजिए, एक बच्ची अपनी माँ को पैच इन्हें माफ कर दीजे, यह तो बिद्रा, बात अब माफी की नहीं है, अब या सजा या रहाई, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तॉबी सेंग, तुम पोखरा जाके इनकी बेटी को लेकर आओ, पोखरा में, सेंट पीटर्स कॉन्वेंट, नाम है घीता कपूर, सै जाता हूँ, शायकर कांस्टबर के साथ बच्ची को आने के अजाज़त ना दे, इस्कूल का मामला है, ठीक है, यह आदमी नी जाएगा, यह आदमी कातले, इस्पेटर्स साब, जो भी सबूद इनके खिलाफ होगा, यह मिटा देगा, मेरी बच्ची, मेरी बच्ची को माण जám जगा तको भूज़ता होगा, इस्कूल...' जगङा होगा, जगदमी को को कहेंदा है, जञाएएगा? हुआ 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 है हुआ हुआ है पर नहीं गोली मार तूंगी देखा इस्पेक्टर ये मेरी बीवी है मुझे पर गोली चाहती है ये मेरी बीवी हो सकती है क्या मैं तुम्हें मारना नहीं बचाना चाहती हूँ तुम गुस्से में अपने होश को बैटे हो डालिंग तुम्हें ये भी पता नहीं कि तुम मेरा विश्वास नहीं करते हो और ये और मुझे जीते ची मारते है देखो मेरा आखरी सबूत मेरी बेकी है अगर उसे कुछ होगे तो मैं तुम दोने को नहीं छोड़ूँगा मैं इस्पेक्टर आगे बड़े तुमान इस लड़की को गोली माट दूगा मिरी बात सुनो मिस्टर कबोर तुम मेरी बच्ची तक नहीं पहुंच आजिये इस्पेक्टर तो इस्पेक्टर मुझे मत रोको मैं मजबूर हूँ चरण दूगा ने इस्पेक्टर एक बच्ची अपनी माँ को पैचान में को गलती नहीं कर दो तुम तुम बच्च के कहां जाओ के रोई मेरी बात सुनो फ्लीज चरण प्लीज करें में इस्पेक्टर प्लीज वहां राट में इस्पेक्टर पिर गटो इसले कर दिति दूखके प्राट प्राट मेरे बेट्टी का ज़ने मेरे बेट्टी कीता कहा है अदूर एल बत्ची को ओने ज़ने ज़ने ज़ोना ज़ना ज़ना तुझे ऊंधवा है इसने तुम्हारी बेटी जिन्दा है देखाओ पापा गीता बेटी आजा मामी इसके पापा मैं तुम्हारा आखरी सबूत भी तुम्हारे खिलाफ कमाही दे रहा है लेकिन यह कीता की माँ नहीं है यह मेरी बीवी नहीं है तो गीता भी तुम्हारी बेटी नहीं है किता जूट बोल रहे हैं क्यों जूट बोलेगी किता क्यों एक अज़ान आलत को अपनी मा कहेगी तुम क्यों नहीं मान लेते कि यही तुम्हारी बीवी है नहीं मान सकता यह क्योंकि मैं जानता हूँ यह मेरी बीवी नहीं है और मैं सच कहरा हूँ जी नहीं आप जूट बोल रहे हैं बाकी सब जूट बोल रहे हैं मैं सच गह रहो खेयरो यह मैं मैई बीवी नहीं नहीं है मैं कहता हूँ यही आपकी भीवी यही हो सकती है आप उसे जाके झूदए, कई और वो ''वो'' आपको सरूल मिल जाएगी तुमिल चाहिए बाप किसे चाहिए? मैं चाहिए तूकि मेरे कारी में थैंक्यू मिस्टर कपूर थैंक्यू वेरे मच्च अब आप बिलकुल सच बोल रहे हैं और आपसे यही सच बुलवाने के लिए हम सब आपको जुटलाते रहे आज तक जिस रोज आप रिपोर्ट लिखाने आये थे कि आपकी बीवी लापता है हमें उसी सुबा को आपकी बीवी की लाश मिल चुकी थी पोस्ट मॉटन की रिपोर्ट से पता चला कि उनकी मौत गाड़ी जलने की वज़ा से नहीं बलके गला दबाकर दम घोटने की वज़ा से होई थी हमें शक आप ही पर हुआ क्यूंकि उनकी मौत से फाइदा सिर्फ आप ही को होता था और आपसे अपने जुर्म का इखरार कराने के लिए काटमांडू पुलिस ने ये प्लैन बनाया आपकी बेटी गीता इस ड्रामे की आखरी किरदार बनी हमें इससे ये कहना पड़ा कि अगर वो इन्हें ममी नहीं बुलाएगी तो हम आपको मार डालेंगे I'm sorry और CID इंस्पेक्टर सुधीर राय ने फादर आंथनी की भूमिकाने भाई Thank you inspector Thank you और Mrs. Rana ये actually सुधा जी है हमारे यहां की stage artist है और आपकी बीवी अनीता बनी मेरी बीवी सुजाता ना बॉबी सिंग मरा और ना डॉक्टर सक्सेना जो अचानक आपको मिल गए थे और जिनकी वज़ा से हमारा खेल वक्त से पहले खतम होने वाला था लेकिन सुजाता ने उन्हें भी आपकी हकीकत बता दी और वो भी हमारे साथ शामिल हो गए Excuse me Mr. Kapoor You'll have to go through this formality आपके बारे में सारी information हमें दिल्ली के पूलीस से मिली वही से हमें यह भी पता चला कि आपके बीवी के नाम उनके अंकल ने पचास लाख रुपे बैंक में जबा कराया थे और पचास लाख रुपे कोई मामूली रखम तो नहीं होती जिसके वज़ा से आपने अपनी पत्नी का कतल किया है मगर दॉलत के लिए नहीं जानता भी नहीं था कि आनिता कि किसी अंकल ने उसके लिए इतनी दॉलत छोड़ रखी है मैं खोद एक रही सादमी हूं लाखों कारो बहर है मेरे पास लेकिन मेरी असली दॉलत थी मेरी पत्नी मेरी बच्ची मेरा घर हाजा साब यहीं दॉलत थी मेरी कि बहुत खुशता हमने अपने प्यार भरी दुनिया से उस वक्त तक जब अचानक वक्त से पहले में काटमंडू लोटा जी चाहता है बस मर जाओ तुमारी बाहों में पिछले नौ सालों से आम यूहीं में अगर इस दुनिया में कहीं स्वर्ग है तो यहीं है इस पिस्तर पर तुमारे साथ दूसरा कोई मुझे यह सुख नहीं दे सकता रवी भी नहीं जट साब मैं आपसे पूछता हूँ अगर इस तरह आप अपनी पत्नी को किसी घैर मर्द के साथ देखते तो आप क्या करते आप क्या करते ओफिसर रायर टॉक्टर सक्षेन बभी सेंग और आप क्या करते इंस्पेक्टर बल्भीर भगवान ना करे अगर आपकी पत्नी मेरी पत्नी की जगाह होती तो आप क्या करते आप भी वही करते हैं जो मैने किया इस तुमने मेरे प्यार का अपमान किया है आनीता मेरे विश्वास को ठोका दिया है तुमने तुमने पति-पत्नी के पविस्त्र रिष्थे को अपनी हवस के हाथों माड़ डाला नहीं यह भूर जब मेरे अंदर का फटता हुआ जवाला मुखी शांत हुआ तब मुझे इस बात का एसास हुआ कि जजबातों में नाकर मैंने अपने वीडिकceğ मार ड़ा मेरे हाथों एक अपराद हो गया है कियसी क्या प्राश्चे सिर्फ मेरी मौत् हो सकता है अपनने आपको पानून की हवाले करने से अच्छा मैंने मैं समझा कि मैं गोली मार लूँ अपने आपको खुद खुशी कर लूँ खत्म कर लूँ इस शर्ण नाक जिंदगी को लेकिन तब मुझे ख्याल आया अपनी बेटी की ता का उसका क्या होगा और प्यार बहुत सुवारती होता है जजज साब मेरी ममता ने मुझे रुक लिया अनिता की मौत के बाद गीता के लिए बेसिवा और कोई भी सहरा नहीं था इस दुनिया में इस दुनिया में जहां चारो तरफ पाप फैले हैं जहां कोई भी एक अनाथ बच्ची को भैका सकता है यही सोचकर मैंने कोई भी कदम नहीं उठाया जजज साब के पहले मैं अप जाके गीता की शादी हो जाने पर वो सरकार के हाथ में दे दे लेकिन आप इसली जाद्यी आप मुझे कोई भी सिज़ा दे दिजी है लेकिन मेरे बच्चे की जिंदगी बर्बाद मत होने दीजेगा है मैं अपर ब्र। करता हूं हाचुर की भीक मांगता हूं जूर्व ने एक बाले जुन कर लिया है लहाजा अदालत मुल्जम रवी कपूर को मुझ्रिम करार देते हुए ताजा ते हिंद जेरे दफा 302 के तहत 14 साल कैद्बा मुशक्कत की सजा का हुप देती है प्रवी नहीं कुछ कहने की जरूत नहीं सब्सक्राइब सजा तो मुझे भुकत नहीं होगी हाँ तुख अगर है तो इस बात का के मेरी बच्ची कीता का क्या होगा कीता के साथ उसके माबाप भी होंगे पल्बीरोर में हाँ रवी जजबात के बहकावे में इनसान खलती कर बैठता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं के वो इनसान खलत है अपने फर्ज के नाते मैंने जो कुछ करना था किया अब एक दोस्त के रिष्टे से मैं तुम सिवादा करता हूं कि तुम्हारी बेटी को हम पाले हम उसे माबाप का प्यार देंगे लेकिन कहलाएगी वो हमेशा तुम्हारी ही बेटी गीता कबूर क्यों अप्या स्दूर झाले याखी बेटी है इंट क्यों क्यों करो प्यूर करता हुप बेटी है